आज मेरे शक्ल को देख के हंसना मत, मैं सच में ब्रिज के नीचे से साठ रुपए का कटाया बाल और साले ने ऐसा बाल काट दिया कि मैं कोरिया का चिमपोंग लग रहा हूँ। लेकिन यार देखो, मैं इतने टाइम से मूवी रिव्यू कर रहा हूँ एंड जब मैं मूवी रिव्यू करने का सोचा था तो मैंने यही सोचा था कि मैं सिर्फ बॉलीवुड फिल्मों का ही रिव्यू करूँगा। आगे मैं कुछ ज़्यादा सोचा नहीं था कि हॉलीवुड तक जाऊँ या फिर बाकी किसी इंडस्ट्री का रिव्यू करूँ। फिर बाद में मैंने देखता हूँ Kgf जो कन्नड़ा सिनेमा से आती है, Kgf के थ्रू मेरे को कन्नड़ा सिनेमा मालूम पड़ता है। फिर मेरे को वहाँ से इतना प्यार मिलता है कि फिर मैं तमिल, तेलुगु, मलयालम इंडस्ट्री का भी करता हूँ, फिर मराठी इंडस्ट्री की फिल्मों का रिव्यू करता हूँ। फिर मेरे को धीरे धीरे मालूम पड़ता है कि भाई हिंदुस्तान में इतने सारे इंडस्ट्रीज़ है, इतने सारे सिनेमा हैं जो ब्रिलियंट सिनेमा लाने की कोशिश करते हैं एंड उनके जो स्टेट के जो लोग हैं ना, वो चाहते हैं कि उनके सिनेमा ना बहुत आगे तक पहुंचे, बहुत ज़्यादा प्रमोट होए। एंड मैंने अपने लाइफ में कभी नहीं सोचा था कि मैं एक ओडिया फिल्म को देखने के लिए 40 किलोमीटर ट्रैवल करके जाऊंगा और वो पहली ओडिया फिल्म देख कर आऊँगा। आज मैंने देखा एक फिल्म जिसका नाम है daman, जो आती है ओडिया इंडस्ट्री से, Starring Babushan Mohanty. एंड ये एक रियल बेस्ड स्टोरी है। एंड uh, आप लोगों को बता दूं कि 151 विलेज में मलेरिया फैला रहता है। तो कैसे एक डॉक्टर जिनका नाम रहता है ओमकार होता, उन पे ही ये फिल्म बनी है। वो सारे गांव से मलेरिया निकलवाते हैं, भगाते हैं एंड सबको अवेयर करते हैं कि भाई साहब अपने आप को सुरक्षित रखो, सेफ रखो और हमें लड़ना है। एंड जितने कम टाइम में ये लोग लड़ते हैं वो सारे पात्र इस फिल्म में देखने मिलते हैं, जिसको देखकर आप बोलते हो कि, कि यार ये एक इंस्पिरेशनल फिल्म है। अब देखो यार, ये वहाँ की फिल्म है एंड मुझे ना आज एक ऋषभ शेट्टी साहब की बात याद आ गई। वो बोले थे कि आप हिंदुस्तान के हर स्टेट में जाओगे ना, उस स्टेट में ऐसे बहुत सारे चीज़ हुए रहते हैं जिसको आप फिल्मों के थ्रू दिखा सकते हैं, क्योंकि हिंदुस्तान में ऐसे बहुत सारे चीज़ें हैं दिखाने को। तो आज मुझे वापस से वो चीज़ फील होता है, क्योंकि जिस हिसाब से daman इस फिल्म में वहाँ का दिखाते हैं कि देखो ये प्रॉब्लम हुआ था और कैसे एक अकेला डॉक्टर पूरा परिवर्तन लाता है। एंड इमेजिन करो, आप अपने दिमाग में इमेजिन करो, जहां एक गांव को संभालना मुश्किल हो जाता है, वहीं 151 विलेजेस में से मलेरिया को भगाया गया था। एंड टू बी ऑनेस्ट, वो अपने आप में ही बहुत शॉकिंग चीज़ होती है। अब मैं ये सोचता हूँ कि आप हर स्टेट में चले जाओ, बहुत सारे वहाँ के ऐसे ऐसे कहानी है जिसको आप फिल्मों में उतार सकते हैं, वही स्टेट के इंडस्ट्री के लोग उतार सकते हैं। अब मैं एक टाइम को शौक था कि यहाँ के अनुराग कश्यप, गैंग्स ऑफ वासेपुर जो यूपी बिहार की स्टोरी बेस्ड रहती है, वहाँ की फिल्म बनाती है, जबकि वहाँ की इंडस्ट्री वालों को पहले ये सब बनाना चाहिए, पहले कि भाई ये हमारे यहाँ के है ना तो हम बना के पहले दिखा देंगे। तो यार अभी भी बहुत सारे स्टेट के जो भी इंडस्ट्रीज़ है, आप लोगों के पास बहुत बड़ी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ है कि आप अपने स्टेट के जो भी चीज़ होते हैं, कल्चर हो या फिर ऐसी घटनाएं हो, वो आप लोग दिखाओ, ना कि किसी और इंडस्ट्री को दिखाने का मौका दो। प्लीज़, वो आपके हाथ में, आप उसकी डेप्थ, उसके लेयर को जान सकते हैं। आज जब मैं daman देख रहा था, इस फिल्म को मैं अगर एक लाइन में रिव्यू करूँ तो मैं इतना ही कहूँगा, देखो ओडिया इंडस्ट्री से मैंने कोई भी एक्सपेक्टेशन नहीं रखी थी, ये मैंने पहली फिल्म देखी उनकी। प्लस बजट है इस फिल्म का 95 लैक्स। प्लस मैंने ये भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मुझे कोई क्वालिटी ऑफ सिनेमा देखने मिलेगा। प्लस इनके जो राइटर, डायरेक्टर, एडिटर है देवी प्रसाद लेंकी, ऐसे कुछ नाम है उनका, उन्होंने मानो उनको बहुत सिनेमा का एक्सपीरियंस है, क्योंकि बंदा रियल बेस्ड स्टोरी दिखा रहा है एंड अपने फिल्म में कोई भी एक ऐसा सीन नहीं डालता है जिससे ऑडियंस को बोर फील हो या अनइंटरेस्टिंग लगे या बोले कि ये कुछ भी टाइम पास करा रहे, फालतू का गाना डाल के, फालतू का डायलॉग बुलवा के, फालतू का सटायर वटायर मरवा के। नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है। This is a pure cinema which will surely win your heart. Odia वाले तो ये फिल्म को देख के पिघल जाएंगे, लेकिन अगर जो नहीं रहेंगे वो भी इस फिल्म को पिघल जाएंगे। क्लाइमैक्स में दो बार तालियां बजाएं, दो बार। एंड टू बी ऑनेस्ट, मैं अपने आप को कंट्रोल कर रहा था कि भाई अगर मेरे को कोई रोता हुआ देख लेगा ना ऐसा वो लास्ट वाले सीन पे, तो बोलेंगे कि भाई इतना क्यों इमोशनल हो गया, तो ऐसा हो जाएगा। देखो झूठ नहीं बोलूंगा, टेक्निकली फिल्म पॉलिश तो नहीं है। इनफैक्ट एक ही कैमरा से बहुत सारे शॉट लिए गए, जैसे दो जन कन्वर्सेशन कर रहे हैं तो दोनों साइड वो कैमरा घूमता रहता है। लेकिन 95 लाख में और क्या चाहिए, ज़्यादा कुछ चाहिए तो दो उनको पैसा, वो बना के दिखाएंगे। ऐसा लगता है वहाँ स्कैरसिटी है एंड वहाँ अगर उनको मिलेगा तो वो लोग भी कयामत मचा सकते हैं। एंड डेफिनेटली जिसके थ्रू मैं ओडिया इंडस्ट्री को पहचानता हूँ, अब देखना daman के थ्रू ओडिया इंडस्ट्री रिवाइव होगा, ये मैं लिख के देता हूँ। देखो यार एक चीज़ मैंने एक और सीखी, अब बा-, बाकी सारे इंडस्ट्री में देख लो, अरे झूठ नहीं बोल रहा हूँ, बॉलीवुड में देख लो, जहाँ प्रोड्यूसर ज़्यादा पैसा फेंकता है ना तो वो साला कुछ और ही पॉलिश करने में दिखाता है कि जैसे यहाँ का लोकेलिटी में ऐसा बना दूंगा, ये सेट में ऐसा बना दूंगा, एंड उनका मेन फोकस कहानी से हट ही जाता है। लेकिन देखो यहाँ पर बजट कम है ना, तो उनको हर एक पैसे का वैल्यू मालूम पड़ता है कि भाई मेरे को इसका इतना इस्तेमाल यहाँ पर करना है, इतना इस्तेमाल यहाँ पर करना है। एंड वो सारे चीज़ ना इस फिल्म में ऐसा लागू होता हुआ दिखता है कि कहीं पर भी आपको कोई भी चीज़ कमी महसूस नहीं होती है। इनफैक्ट इस स्टोरी के माध्यम से मैं वहाँ के बहुत सारे चीज़ों को भी जानता हूँ, बहुत सारे चीज़ों को भी पहचानता हूँ। इनफैक्ट कुछ कुछ सीन ऐसे हैं जो सच में दिल दहला देंगे। एनीवेज, इस फिल्म में सिचुएशन के हिसाब से टाइमिंग पे गाने भी सुनने मिलते हैं जो सीन में जान डालने का काम करते हैं, एंड वो गाने भी सुनने में अच्छे हैं। एंड कुछ कुछ गाँव वालों के हरकतें इतने नटखट से रहते हैं, उसको देख के आप रियली हंस दोगे। एंड दूसरी बात ऐसा था कि एक डायलॉग जो मेरे को बहुत ही अच्छा लगा कि यार डॉक्टर वो है जो रोग को नहीं रोगी को ठीक करे, ऐसे कुछ डायलॉग था and it was fantastic man. अब देखो यार स्टार्टिंग का आप 15 मिनट देखोगे तो आपको पंचायत की याद आ जाएगी कि कैसे एक डॉक्टर को वहाँ भेज देते हैं एंड वो ट्रबल हो जाता है, एंड फिर वो बोलता है कि भाई मेरे को यहाँ से निकलना है, निकलना है, निकलना है। लेकिन फिर ऐसा कुछ होता है वहाँ पर उसका मन भी लगता है, फिर वो बोलता है कि भाई अब मैं इसको एक टास्क बनाऊंगा और ये गाँव से मैं बीमारी भी भगाऊंगा। तो ये सारी चीज़ें देखने मिलते हैं जो आपको काफ़ी मोटिवेट भी करते हैं। अब मैं परफॉर्मेंस की बात करूँ तो नॉन एक्टर्स भी नजर आते हैं फिल्म में, कहीं ना कहीं उनकी एक्टिंग मिस आउट भी होती रहती है, बट यार मजा मज़ेदार है, मज़ेदार है, कंप्लीट मज़ेदार है। अब जो इसके लीड हीरो है babushaan mohanty, बंदा चेहरे से मासूमियत रखा और एक्टिंग में कयामत रखा। He was so cute and इतना प्यारा काम किया। कहानी की जो डेप्थ थी ना वो उसके जुबान से आगे छलक रही थी एंड आपको इमोशनल करता है वो बंदा क्लाइमेक्स में जब उसको अप्रिशिएट करते हैं। दैट इज, मैं बोला ना, मैं अभी भी मैं एक्सप्रेस करूंगा तो मेरे आंख में पानी आ जाएगा, तो मैं नहीं बता सकता। वो आप एक्सपीरियंस करना, जहां पर भी आपको मौका मिल रहा है, सबटाइटल सब जगह अवेलेबल है, जाओ देखो, इसको भूल के भी मिस मत करो यार। नहीं माहौल बनाना तो मेरा नाम मिटा देना भाई, मिटा देना। So Daman is a film which you can not miss, can not miss. मैं इस फिल्म को हंसते खेलते 4 आउट ऑफ 5 स्टार दूंगा and for the entire team जीत लिया भाई आप लोग ने, जीत लिया, मैं मन से खुश हो गया। 95 लैक्स में आपने ऐसा कयामत मचा, गवर्नमेंट को सच में आप लोगों को बोनस देना चाहिए कि आपने ऐसा फिल्म लाया, उसके लिए शुक्रिया। सो, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर दो। अगर आप लोग मेरा सपोर्ट करना चाहते हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना, ताकि मुझे भी हिम्मत आए, दूर दूर जाकर फिल्में देखने का मजा आए भाई। सब्सक्राइब कर दो यार, नाराज मत करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, God bless all, bye.